नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट कंपनी का अपडेट शेयर करने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स पाने के लिए चैनल के ऊपर बने रहिएगा। तो चलो देख लेते हैं कौन सा कौन सा कंपनी है इस वीडियो के अंदर। फर्स्ट जो कंपनी है जिसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है AARTI DRUGS। देखिए AARTI DRUGS के बारे में चर्चा करूँ तो इस कंपनी एक ड्रग्स मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। एक्चुअली देखा जाए तो कंपनी एक एपीआई कंपनी है। अभी एपीआई होता क्या है? एपीआई का मतलब है active pharmaceutical ingredient. Active pharmaceutical ingredient जो हम लोग जितने सारे मेडिसिन लेते हैं तो उस मेडिसिन को बनाने के जो इंग्रेडिएंट लगते हैं उसी का ही कंपनी प्रोडक्ट को बेचते हैं। साथ ही साथ कंपनी केमिकल सेक्टर के साथ भी जुड़े हुए हैं। तो कंपनी देखा जाए तो फार्मा के साथ साथ केमिकल्स भी बेचते हैं। और यही कम, यही प्रोजेक्ट, यही जो बिजनेस है, ये बिजनेस कंपनी को आज एक बहुत बड़ा झटका दिया। देखिए टोटल मार्केट में केमिकल का जो डिमांड है वो लगातार लगातार कम होता गया और जिसके चलते है मार्केट में एक प्रेशराइज है कि डिमांड कम होना मतलब कंपनी के ऊपर एक सेल्स कम होना है, सेल्स कम मतलब प्रॉफिट कम। तो वही चीज़ यहाँ पे देखने को मिला। अगर देखेंगे तो उस कंपनी के सेल्स में कंटिन्यूसली एक ग्रोथेबल सिचुएशन देखने को मिला था। फाइनली सितंबर मंथ में 2023 में वो सेल बहुत कम हो गया और सेल्स कम होने के बाद कंपनी एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखने के बाद भी कंपनी का नेट प्रॉफिट थोड़ा सा कम हुआ। ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा कम हुआ। इसको रिकवरी किसने किया? रिकवरी किया एपीआई ने। एपीआई के माध्यम से कंपनी की रिकवरी हुआ। ऐसे नहीं कि केमिकल का प्रोडक्ट एकदम ना के बराबर बेचा जा रहा है, बहुत कम हो चुके हैं। अगर उसका डिमांड बढ़ जाएगा तो यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ेगा और कंपनी में एक धमाका परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। अगर इसका कैश फ्लो के बारे में बात करूँ तो देखिए कंपनी के ऊपर कभी भी कैश फ्लो नेगेटिव नहीं दिखा। तो फाइनली कंपनी कितना प्रॉफिट किया साल भर में? 153 करोड़ और कैश फ्लो कितना है? 162 करोड़। तो मतलब कंपनी का जो कैश फ्लो है ना वो आपको जो डेटा देखने को मिले, आपको जो डेटा देखने को मिले मेरे हिसाब से ठीक ठाक ही डेटा है। मतलब कंपनी जितना प्रॉफिट दिखाया उतना ही कंपनी कैश फ्लो को भी दिखाया। और देखिए सबसे बड़ी बात है कंपनी के जो फिक्स्ड एसेट परचेज, इस बार कंपनी हाईएस्ट फिक्स्ड एसेट को परचेज भी किए करीबन 131 करोड़ के आसपास, पिछले बार 127 करोड़ के आसपास था। अभी वही चीज़ यहाँ पे बैलेंस शीट में भी आपको दिखेगा। कंपनी इसके ऊपर जो ट्रेड रिसीवेबल है वो आप देखेंगे तो 651 करोड़ के आसपास ट्रेड रिसीव हुआ। जो आज तक के जितने ट्रेड है, ट्रेड रिसीव किया है उसी के आसपास पिछले बार 800 करोड़ मिला था, इस बार 650 करोड़ मिला। तो अच्छा खासा ट्रेड रिसीव हुआ, अच्छा खासा एक ट्रेड मिला कंपनी को। तो एज ए इन्वेस्टर, प्रोमोटर से लेकर F I D S public, हर किसी के पास यहाँ पे इन्वेस्टमेंट देखने को मिले। तो।
कंपनीज के ऊपर जो डिलीवरी का परसेंटेज है वो देखेंगे तो कंपनी का कुछ 40 टू 50 परसेंट के आसपास डिलीवरी का परसेंटेज देखने को मिले। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ, कंपनी का जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स है वो आप देखेंगे तो कंपनी में कुछ इस तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न देखने को मिले। एक कप बना और उसके बाद मैं इंतजार कर रहा हूँ एक हैंडल बनने का। तो हैंडल कब बनेगा वो तो पता नहीं, मगर एक चीज़ों को ध्यान देना, यहाँ पे स्ट्रांगली कंपनी को क्या बना, एक सपोर्ट बना। जो यहाँ पे कुछ होल्ड करने के बाद कंपनी ऊपर गया था, एक रेजिस्टेंस को फेस किए, फिर से देखिए वही रेजिस्टेंस को बार-बार फेस कर रहा है और यहाँ पे फिर से सपोर्ट लिया और धीरे-धीरे करके जिस तरीके से ऊपर साइड में जा रहा है, मतलब इस रेजिस्टेंस को टच करने के लिए वो जरूर कोशिश करेंगे। बाकी इस कंपनी के ऊपर क्या डिसीजन है आपका जरूर कमेंट्स करके बताना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है EASY TRIP PLANNER। सबसे पहले इस कंपनी के चार्ट पैटर्न के बारे में चर्चा करूंगा। देखिए चार्ट पैटर्न मैं बहुत दिनों से देख रहा हूँ कि एक ही जगह पे, इसी जगह पे कंपनी बहुत दिनों तक ट्रेड कर रहा है और बार-बार वो कोशिश कर रहा है। देखिए एक बॉटम बना चुके हैं, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच, पाँच बार कंपनी यहाँ पे एक बॉटम बना चुके हैं। तो इस बॉटम को तोड़ नहीं पा रहा है क्योंकि तोड़ ना तोड़ने के दो कारण है। पहली कारण, कंपनी के फंडामेंटल और फाइनेंशियली कोई भी नेगेटिव सेंटिमेंट नहीं है, कोई भी नेगेटिव इशू नहीं है। और दूसरी बात, कंपनी वही लेवल में आ चुके हैं जो कंपनी का प्रीवियस एक स्ट्रॉन्ग स्विंग लेवल है, एक स्ट्रॉन्ग स्विंग रेजिस्टेंस है, जो रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद एक बड़ा धमाका हुआ था, वही लेवल को बार-बार रीटेस्ट कर रहा है। अब ये देखना है कि वो अप साइड में जाएगा कि वो डाउन साइड में जाएगा। तो मैं आपको पहले भी बोल चुका हूँ, अगर डाउन साइड में आए तो थर्टी टू रुपीज़ के आने का चांसेस ज़्यादा देखने को मिल सकता है। बाकी इस कंपनी के ऊपर आपके क्या डिसीजन है जरूर मुझे कमेंट्स करके बताना। तो इस कंपनी के ऊपर, हाँ सॉरी एक चीज़ तो मैं भूल ही गया, इस कंपनी के ऊपर परफॉर्मेंस सबसे पहले आपको एक चीज़ दिखाऊंगा जो है, जो लोग मुझे पूछ रहा है कि सर कंपनी के ऊपर अच्छा ही है तो कंपनी क्यों गिर रहा है। देखिए कभी-कभी बिजनेस में कुछ इस तरह के सिचुएशन देखने को मिलता है। तो कंपनी का जो बिजनेस मतलब परफॉर्मेंस है वो आपको अच्छा खासा देखने को मिलेगा। जैसे आपको सबसे पहले मैं रिजल्ट के बारे में चर्चा करूंगा। क्वार्टरली जो रिजल्ट है वो 10 करोड़ से बढ़ के हो चुके थे फिफ्टी सेवन करोड़, 10 करोड़ से फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन करोड़, उसके बाद 104 करोड़, उसके बाद 120 करोड़। तो एक अलग लेवल का कंपनी का आ, सेल्स का ग्रोथ आपको देखने को मिले। उसी तरीके से एक्सपेंस को भी कंपनी कंट्रोल में रखे और उसी बेसिस में कंपनी का नेट प्रॉफिट लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले। तो एक अलग लेवल का नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ देखने को मिले। अभी इस कंपनी के ऊपर as a investor, as a investor promoter से लेकर F S D S public के पास अच्छा खासा होल्डिंग्स आपको देखने को मिल जाएगा। हाँ, कुछ इंस्टीट्यूशन के पास उतना ज़्यादा होल्डिंग नहीं है पहले जितना होल्डिंग था।
तो कंपनीज के ऊपर अगर मैं एक चीज़ आपको दिखा दूं कि रेशियोज, तो रेशियोज देखिए इस बार हाईएस्ट रेशियो देखने को मिला। मार्च 2023 में कंपनी के जो डेटोस डे है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिला। इसका मतलब कंपनी जो कस्टमर को प्रोडक्ट बेच रहा है घूम फिर कर पैसा रिपेमेंट बहुत दिनों के बाद कर रहा है, 138 डेज, और यही कारण के वजह से मार्केट के ऊपर एक प्रेशराइज देखने को मिला। तो ये कारण है, इस तरीके से बहुत सारे कारण है जिसके कारण शेयर में मैसिव करेक्शन देखने को मिला। तो आ, कंपनी के ऊपर देखिए जो प्रोजेक्ट जो मिला, कंपनी कितना कंटिन्यूसली बोरिंग्स को कम कर रहे थे, इस बार कंपनी ज़्यादा कर्जा लिया क्योंकि कंपनी एक न्यूज़ भी पब्लिश किए थे, मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखा था कि एक बड़ा एक्विजिशन किया है एक दूसरे कंपनी को, तो उसके कारण कंपनी के एक खर्चा भी बढ़ा और उसके साथ साथ कंपनी जो रिजर्व है वो भी लगातार बढ़ाते चले गए, 3 करोड़ से बढ़ के हो चुके हैं 437 करोड़ के आसपास। और कंपनी का फिक्स्ड एसेट भी लगातार बढ़ते हुए देखने को मिले। और अदर्स एसेट के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो और, अम, देखा जाए तो ट्रेड रिसीवेबल है, मतलब कंपनी को कितना प्रोजेक्ट मिला। तो कंपनी पहले 2 करोड़ 5 करोड़ के आसपास प्रोजेक्ट मिलते थे, आज कंपनी को 190 करोड़ से भी ज़्यादा प्रोजेक्ट मिला। तो इसका मतलब हाईएस्ट कंपनी को प्रोजेक्ट यहाँ पे मिलता हुआ देखने को मिले। तो एज ए इन्वेस्टर, प्रमोटर से लेकर सारे व्यक्ति के पास होल्डिंग तो है, मगर होल्डिंग बहुत ज़्यादा कम हो चुके हैं इंस्टीट्यूशन के हिसाब से। तो पहले इंस्टीट्यूशन के पास तो ज़्यादा होल्डिंग था, वो अभी बहुत कम हो चुके हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क ये आएगा कि सर इस कंपनी के ऊपर अभी क्या किया जाए। देखिए मैं खुद की मेरे ओपिनियन आपको बता रहा हूँ, मैं इस कंपनी के ऊपर ऑब्वियसली बुलिश हूँ। थोड़ा सा करेक्शन हुआ, इसके लिए मैं पैनिक सिचुएशन नहीं करूँगा। कंपनी छोटा है तो कभी-कभी इस तरीके से सिचुएशन बनेगा तो उसके ऊपर फिर से वो रिवर्सल जरूर कर सकते हैं। तो मैं इस कंपनी के ऊपर बुलिश हूँ, आपका क्या राय है जरूर कमेंट्स करना। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ जिसका नाम है GREENPANEL INDUSTRIES लिमिटेड। देखिए फाइनली जो मेरा ट्रेड था वो फाइनली यहाँ पे टारगेट अचीव हो चुके हैं। किस तरीके से ट्रेड बना था, एक कप बना, उसके बाद एक शोल्डर, उसके बाद फिर से कप बना और फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था और कंफर्मेशन इस कैंडल के ऊपर हुआ। तो कंफर्मेशन होने के बाद देखिए बहुत दिनों तक टाइम लगा, एक बार नीचे आया, रिटेस्ट किया, ऊपर गया। यहाँ पे मैं पहले भी बोल चुका हूँ, जब भी आपको प्रीवियस कोई भी रेजिस्टेंस दिखे, रेजिस्टेंस कम सप्लाई जोन दिखे, तो वहाँ से एक फिर से करेक्शन होने का चांसेस आपको देखने को मिल जाएगा। और जब भी यहाँ पे करेक्शन हुआ था तो मुझे बहुत सारे कमेंट्स आना स्टार्ट हो गया कि सर यहाँ से और भी क्या गिर सकते हैं। तो मैं आपको बार-बार बोलता हूँ कितना गिरेगा, कहाँ तक आएगा, वो एक सपोर्ट रेजिस्टेंस के बेसिस में ही आपको पता करना चाहिए। तो यहाँ पे एक सपोर्ट था, वही लेवल में कंपनी आया और रिटेस्ट किए और उसके बाद देखिए धमाका परफॉर्मेंस और टारगेट अचीव किया। तो फाइनली जो टारगेट बना कितना बना, 25% के आसपास। और कितने दिनों में टारगेट बना, टाइम थोड़ा सा ज़्यादा लिया। जब इसका एंट्री हुआ, जब इसका जिस दिन से एंट्री हुआ उस दिन से देखा जाए तो एटलीस्ट, अ, 176 डेज, तो एटलीस्ट सिक्स मंथ आप बोल सकते हैं। तो सिक्स मंथ के आसपास कंपनी 25 परसेंट के आसपास रिटर्न दिया, तो ये अच्छी बात है। और यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे ये आएगा कि मैंने ट्रेड क्यों लिया। इस तरीके से ट्रेड बन अगर बनेगा, अगर मान के चलिए इस तरीके से ट्रेड आपको दिखे, टेक्निकली अगर चार्ट पैटर्न आपको दिखे, तो आप सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले आपको कंपनी का फाइनेंशियल डिटेल्स देखना चाहिए। तो फाइनेंशियल डिटेल्स में देखिए कंपनी बहुत छोटा था, अभी भी छोटा है, पाँच हज़ार तीन सौ करोड़। कंपनी का R O C R O best है, पी रेशियो भी सस्ते में है और डेप्थ कम था, इनकम ज़्यादा था और प्रोमोटर के पास होल्डिंग्स भी ज़बरदस्त है और उसके साथ साथ कंपनी क्वार्टरली कंटिन्यूसली एक रेंज के हिसाब से कंपनी सेल्स को मेंटेन किए। तो जब सेल्स कंटिन्यू बढ़ता जा रहा था और उसके साथ साथ एक्सपेंस को कंट्रोल करने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट लगातार बढ़ता हुआ देखने को मिले, तो इस बेसिस में कंपनी के ऊपर मैंने ट्रेड लिया। तो यहाँ पे देखिए इस बार कंपनी का जो रिजल्ट आया वो 41 करोड़। तो एक्चुअली जब ट्रेड बना था, वो ट्रेड का टाइम कौन सा था? वो ट्रेड जब एंटी लेवल बना था तब टाइम था जुलाई मंथ और 2024। तो जुलाई मंथ में अगर देखेंगे तो जुलाई का मतलब है जून जुलाई, तो इस इस लेवल में देखिए जून मंथ में जो रिजल्ट आया था वो थोड़ा सा कम हो गया था, मगर जुलाई मंथ के एंडिंग के हिसाब से अच्छा खासा एक रिजल्ट का फिर से ग्रोथ देखने को मिला। और सबसे बड़ी बात है कंपनी के ऊपर सी सी डब्ल्यू आई पी में इस बार कंपनी हाईएस्ट इन्वेस्ट किया और कर्जे को कंपनी लगातार कम करते चले गए थे, तो और साथ ही साथ रिजर्व को देखिए लगातार बढ़ाते चले जा रहे थे। तो इस सारे कारण के वजह से मैंने टेल लिया और इस सारे पॉइंट्स को आपको देखना चाहिए। अगर इस पॉइंट्स में ज़्यादा पॉइंट्स, ऐसे नहीं कहूँगा कहूँगा कि ten ten out of ten points ही आपको सही होगा। आप आउट टेन में आपको दस अगर आपका पॉइंट्स देखना है, उनमें से अगर आठ पॉइंट्स आपके दिशा में जा रहा है, मतलब सही में ठीक ठाक है, तो उस कंपनी के ऊपर कोई डिसीजन ले सकते हैं। बाकी इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्टर के बारे में बात करूँ तो देखिए प्रोमोटर के बाद एफ एस ने भी और डी एस ने भी अच्छा खासा होल्डिंग रखा। और सबसे ज़्यादा होल्डिंग्स मतलब देखा जाए तो डी एस के पास है, उसके बाद पब्लिक के पास होल्डिंग्स देखने को मिले। तो जब भी पब्लिक माल बेच रहे थे तब मुझे एक क्लियरिटी मिल गया कि पब्लिक माल बेच रहे हैं, उस माल को इंस्टीट्यूशन खरीदारी कर रहे हैं, मतलब कुछ ना कुछ धमाका होने का चांसेस रहेगा। तो फाइनली यहाँ पे एंट्री बना था और उसके बाद यहाँ पे टारगेट भी अचीव हो चुके हैं। और मैंने आपको सारी चीज़ टेलीग्राम में अपडेट दे चुका हूँ, जहाँ पे आपको सारी चीज़ सीखने को मौका मिले। मेरे तरफ से हमेशा हर चीज़ों को सीखने का मौका मिलता है। कोई भी मेरे तरफ से बाय एंड सेल का रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आपको काम करना है, आपको सारे चीज़ों को सीखना है, तो प्लीज़ एक बार रिसर्च करके जरूर करिएगा। ब्लाइंडली किसी के ऊपर भी इस तरीके से काम मत करिए। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है नेस्ले इंडिया। देखिए नेस्ले इंडिया लिमिटेड एक ऐसे कंपनी है जिसके बारे में आज मैं बात करूँ तो इस कंपनी के ऊपर एक बहुत बड़ा अपडेट है, वो है कंपनी का SPLIT का। तो कंपनी 10 का फेस वैल्यू को एक करने वाले है, मतलब हर एक शेयर के बदले आपको 10 शेयर मिलेगा और एक के बदले 10 शेयर मिलेगा, वो भी कब 2024 और 5 ऑफ जनवरी में। तो फाइनली कंपनी SPLIT दे चुके हैं। तो कितने सारे दोस्त को SPLIT मिला जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि कंपनी का प्राइस सेट।
छब्बीस हज़ार के आसपास देखने को मिला था, सॉरी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड सिक्स, इस तरीके से कुछ प्राइस देखने को मिला था एक शेयर का। आज देखिए 2600 के आसपास शेयर का प्राइस देखने को मिले। फिलहाल के लिए इस कंपनी के ऊपर एक बार आपका ओपिनियन रखिए, मुझे जरूर कमेंट्स करिए और वीडियो में जानकारी अच्छा मिले तो प्लीज़ लाइक करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।